आज हम रोस्टर्ड पोहा नमकीन बनाएंगे नमकीन बनाने के लिए हमने 500 ग्राम पतला पोहा लिया है इसको हम एक कड़ाई में डालेंगे और इसको रोस्ट करेंगे हलके हाथों से चलाते हुए हम इसको अच्छे से भून लेंगे चार से पांच मेंट हो चुके है हमने इसको अच्छे से भून लिया है देखे हमारा चिटबरा अच्छे से क्रंची हो गया है अब हम इसको एक बॉल में निकाल लेंगे अब हम एक कड़ाई लेंगे, इसके बीच मैंने तीन चमस और एल के डाले है और इसके बीच हम मुंगफली के दाने को फ्राई करेंगे एक कप मुंगफली के दाने लिए है, इनको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे मुफली हमारी फ्राई हो चुकी है अब हम इसके वीच बदाम डालेंगे मैंने 20 बदाम लिये थे इनको मैंने 2 पार्ट में कट कर लिया था अब हम इसके वीच काजू डालेंगे काजू और बदाम को अच्छे से फ्राई करने के बाद हम इसके वीच किसमिस डालेंगे किसमिस हमने लास्ट में डालनी है वोगि किसमिस बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है गैस को लो मीडियम ही रखे ड्राइफुर्ट फ्राई हो चुके है अब हम इसके वीच मसाले याड़ करेंगे हाफ चमच हल्दी पॉर्डर हाफ चमच नमक एक चमच चाट मसाला इनको अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें इसके वीच हाफ चमच लाल मिर्च पॉर्डर डालेंगे अगर आप तीखा खान अपसंद करते हैं तो तभी डालें इसको नहीं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं हाफ चमच काला नमक लिया है सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसके वीच चिरब्रा एड़ करेंगे चिरब्रा हमने रोस्ट करके पहले रख लिया था और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे चिर्वरन मकीन को बना कर आप इसको कई महीनों तक एर टाइट कंटेइनर में डाल कर रख सकते हैं नमकीन हमारी त्यार हो चुकी है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सस्क्राइब करना ना भूलें थैंक्स पर वाचिंग